हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है एनवीडिया ड्राइवर कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 11 के अंदर, वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टैप कर देना है Nvidia Driver Download, इस तरह से टैप कीजिएगा और इंटर कर दीजिएगा। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको सेकंड ऑप्शन दिख जाएगा, यानी तो फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा। इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं एनवीडिया का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। बाकी इसका लिंक आपको फेसबुक यानी तो टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, या तो आप वहां से इस लिंक को कॉपी कर लीजिएगा, अपने ब्राउजर के यूआरएल में पेस्ट कीजिएगा, इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहला ऑप्शन दिख जाएगा प्रोडक्ट टाइप। आपका प्रोडक्ट कौन सा कैटेगरी में आता है यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। आपका ग्राफिक कार्ड किस कैटेगरी में आता है, यदि टाइटन का होगा तो इसको सेलेक्ट करना है, यदि जियोफोर्स के कैटेगरी में आता है तो इसको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे आप अपने ग्राफिक कार्ड के हिसाब से यहाँ पे आपको कैटेगरी सेलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे मेरे केस में जियोफोर्स का है इसलिए मैं जियोफोर्स सेलेक्ट कर रहा हूँ। आपके केस में कोई और होगा तो कोई और सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा प्रोडक्ट सीरीज, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो भी कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे वहाँ पे आपको इस तरह से दिख जाएगा। अब आपका ग्राफिक कार्ड इनमें से कौन सा कैटेगरी यानी कौन सा सीरीज में आता है वो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे मेरे केस में 1660 है तो ये किस कैटेगरी में आएगा, ये जियोफोर्स 16 के सीरीज में आएगा। ऐसे ही आपके केस में कोई और होगा तो कोई और सीरीज सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको प्रोडक्ट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करके वो प्रोडक्ट सेलेक्ट कर लेना है। जैसे मेरे केस में G T X 1660 है इसलिए मैं ये सेलेक्ट कर रहा हूँ। आपके केस में कोई और होगा तो कोई और सेलेक्ट कर लेना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ऑपरेटिंग सिस्टम दिख जाएगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सारा ऑपरेटिंग सिस्टम दिख जाएगा। अब आपको यहाँ पे अपने ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से आपको सेलेक्ट करना है। यदि आप विंडो 11 के लिए करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको विंडो 11 सेलेक्ट करना है। विंडो 10 के लिए करना चाहते हैं तो विंडो 10 सेलेक्ट कर सकते हैं। ऐसे 7 के लिए करना है तो 7 सेलेक्ट कर सकते हैं। मेरे केस में विंडो 11 है इसलिए मैं यहाँ पे विंडो 11 सेलेक्ट कर रहा हूँ। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको डाउनलोड दिख जाएगा, या नहीं तो आप देखेंगे आज के डेट में यहाँ पे लेटेस्ट वर्जन यही है 472.12। आज के डेट में ये लेटेस्ट वर्जन है। आप जिस टाइम डाउनलोड कर रहे होंगे उस टाइम पे यहाँ पे चेंज भी हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे टाइम के हिसाब से अपडेट होता रहता है। तो आपके केस में इससे ऊपर का वर्जन आ जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे डाउनलोड नाउ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे ये विंडो आ जाएगा, यहाँ पे भी आपको डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, आप जहाँ पे भी इस EXE को सेव करके रखना चाहते हो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से EXE download होना शुरू हो जाएगा।
डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने EXE को सेव करके रखा है। वहां पे आपको इस तरह से EXE दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस EXE के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तीनों चीज में से कोई एक चीज आप कर लीजिएगा, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा कोई भी एप्लीकेशन आपको रन एडमिनिस्ट्रेटर मोड पे ही क्लिक करके इंस्टॉल करना चाहिए। इसीलिए मैं अपने केस में यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करते हैं इस तरह से इंस्टॉलेशन होना शुरू हो जाएगा। इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, I agree and continue के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक एक्सप्रेस मिलेगा, एक कस्टमाइज मिलेगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे एक्सप्रेस ही सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे आपको कुछ सेकंड वेट करना है, ये ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो जाएगा।
इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद ये विंडो आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लोज के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लोज के ऊपर क्लिक करने के बाद कुछ सेकंड वेट कीजिएगा। कुछ सेकंड वेट करने के बाद इस तरह से ऑटोमेटिक विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप इससे डेस्कटॉप कैप्चर कर सकते हैं, इसे स्ट्रीमिंग भी कर सकते हैं और बाकी इसका ग्राफिक कार्ड का जो भी सेटिंग करना है उस सेटिंग भी आप कर सकते हैं। आपको मैं दिखा भी देता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, डेस्कटॉप के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है, शो मोर ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा एनवीडिया कंट्रोल पैनल, या तो आप यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा, या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके भी ओपन कर सकते हैं। दोनों में से आप कहीं से भी क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा। आप देख रहे हैं इस तरह से कंट्रोल पैनल ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ से जो भी सेटिंग करना चाहते हैं आप अपने हिसाब से यहाँ पे सेटिंग कर लीजिएगा। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.